आज मैं कच्चे आलू की एक ऐसी रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही हेल्थी भी है, टेस्टी भी है, चटपटी भी है, स्पॉन्जी भी है और नरम भी है। बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली ये रेसिपी मिनटों में बन करके तैयार हो जाती है, वो भी बहुत कम तेल का इस्तेमाल करके। और नाश्ते के साथ साथ एक चटनी की रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी, जो कि इस नाश्ते के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो सारे टिप्स और ट्रिक भी आपके साथ सारे शेयर करूँगी, जो कि वीडियो के आपके एंड तक देखने को मिलेगा। तो आप रेसिपी को पूरा फॉलो कीजिएगा और वीडियो के एंड तक बना रहेगा। और यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है अपना फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से दीजिएगा। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो टेस्टी और हेल्थी नाश्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर सूजी ली है। एक कप मैंने सूजी ली है और एक आलू, मीडियम साइज़ का ये आलू है। इसका हमने छिलका हटा लिया था, इसको मैंने यहाँ पर कट कर रखा है। अब हम इसको ग्राइंड करेंगे और सूजी को यहाँ पर ग्राइंड करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यदि हमारे पास kaccha chawal होंगे और कच्चे चावल से भी ये नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा। तो मैंने आलू ले लिए हैं ग्राइंडिंग जार में। तीखा चटपटा जितना भी आप पसंद करते हो उसके हिसाब से कम और ज़्यादा मिर्ची यहाँ पर डालेंगे। मैंने दो ही यहाँ पर तोड़ लिया रफली। एक इंच का टुकड़ा अदरक का भी लिया है, इसको भी डालेंगे। इससे इसको डालने से ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इनको हम बिना पानी का यहाँ पर ग्राइंड करेंगे, फाइन से इसकी प्योरी बनाएंगे। तो आलू में भरपूर मात्रा में पानी होता है, अब निकाल देते हैं इसको और ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, फटाफट चलते हैं गैस की तरफ। उससे पहले यहाँ पर सूजी और आलू रख लेते हैं सामने। आलू बहुत जल्दी काला पड़ जाता है तो इसलिए चलते हैं गैस की तरफ, करते हैं नेक्स्ट तैयारी। अब तुरंत चलते हैं गैस की तरफ, करते हैं नेक्स्ट तैयारी। तो गैस पे मैंने ले ली कढ़ाई, कोई हैवी तले की कढ़ाई आप ले लीजिएगा। सिंपल सा यहाँ पर वेजिटेबल तेल का इस्तेमाल करेंगे एक चम्मच के बराबर, और ऐड करूँगी मैं एक छोटी चम्मच के बराबर जीरा। जीरा जैसे अच्छे से चटक जाए उसके बाद हम डालेंगे आलू वाली प्योरी। आलू, हरी मिर्च, अदरक ना, तो जिसमें हम जिससे जिस कटोरी या कप जिसका भी मेजरमेंट आप कर रहे हो उस कप से दो कप के बराबर यहाँ पर पानी ऐड कर दीजिएगा। दो से ढाई लगा लो आप। नमक ऐड करेंगे और जब तक आलू में एक उबाल ना आ जाए ना तब तक हमने इसको चला लेना है। बस आलू का यहाँ पर कालापन तब आएगा जब हम ज़्यादा देर तक उसको रखेंगे। और इस तरीके से फटाफट ये प्रोसेस कर लोगे तो उसके बाद आप सूजी कभी भी डाल सकते हो। तो एक उबाल इसमें आ गया। अब क्या करना है, गैस का फ्लेम आप मीडियम पे रखिएगा। एक हाथ से आप चलाते रहिएगा, दूसरे हाथ से यहाँ पर सूजी हम डालते जाएंगे और ये प्रोसेस हमें तुरंत ही करना है, नहीं तो इसमें कुछ लम्स भी बनने लग जाते हैं और गांठें भी बनने लग जाती हैं। तो इस हाथ को एक हाथ से आप इसको चलाते रहिएगा और दूसरे हाथ से यहाँ पर सूजी और अच्छे से मिलाएंगे और इसको तब तक चलाते रहेंगे जब तक ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। जैसे हम आटा लगाते हैं उसी तरीके से हमें इसका डो चाहिए।
तो अब जैसे कढ़ाई छोड़ने लगेगा तब हम इसको चलाना बंद कर देंगे और गैस भी बंद कर देंगे। तो दिख रहा होगा इसने कढ़ाई छोड़ लिया, गैस हमने बंद कर दिया, इसको कवर करके छोड़ देते हैं। अब करते हैं नेक्स्ट तैयारी। जब तक ये ठंडा होता है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अब बनाते हैं इसके साथ एक चटनी जो इसके साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो सिंपल सा मैंने यहाँ पर तेल लिया है, एक पैन ले लीजिएगा। तेल एक ही चम्मच का इस्तेमाल करेंगे। जीरे के दाने कुछ डाल देंगे। जीरा जैसे यहाँ पर क्रैकल हो जाएगा, हम ऐड करेंगे इसमें कुछ मेथी के दाने। मेथी के दाने बहुत ही अच्छे जाते हैं और यदि किन्हीं कारण से आपको शुगर वगैरह है तो मेथी के दाने परफेक्ट रहेगा। अब ऐड करेंगे इसमें काश्मीरी लाल मिर्च, कुछ कलियाँ लहसुन की भी ऐड करेंगे। और यदि आप लाल मिर्च नहीं खाना चाहते हो तो हरी मिर्च का इस्तेमाल कीजिएगा। तो अब मैंने यहाँ पर एक रफली कट कर रखा है प्याज, ये भी डालेंगे और इनको कुछ भून लेंगे। हल्का सा इसको भूनेंगे तो इसमें मैं एक टमाटर भी ऐड कर रही हूँ। इस तरह की चटनी, इस तरीके का नाश्ता होना कोई भी। हमने जब तक ये प्याज और लहसुन का कच्चापन ना चला जाए, बस हल्का सा इसको चला लेना है। और ये मसाले यहाँ पर ज़्यादा भूनने नहीं, पानी ऐड कर देंगे एक कटोरी के बराबर, ताकि यहाँ पर जो मिर्च है ना वो भी सॉफ्ट हो जाए। टमाटर, प्याज, लहसुन जो भी हमने ऐड किया है ना वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। पानी ऐड करेंगे, नमक ऐड कर लेंगे स्वाद अनुसार। यहाँ पर थोड़ा सा स्वीटनेस के लिए थोड़ा सा चीनी का इस्तेमाल करेंगे और यदि आप नहीं डालना चाहते तो पूरी तरह स्किप कर सकते हो इसको। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर ऐड किया, तो इसको उबाल आने दीजिएगा जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। चाहे तो आप यहाँ पर कवर भी कर सकते हो। जब ये सारी चीज़ें सॉफ्ट हो जाए ना, उबाल आ जाए इसमें, तो हम गैस कर देंगे बंद और इसको रख देंगे पंखे के नीचे। चटनी वाले मिश्रण को हम चाहे तो फ्रिज में रख सकते हैं, पाँच मिनट में ठंडा हो जाएगा, चाहे फिर पंखे के नीचे। तो गर्मा गर्म में आप ये प्रोसेस मत कीजिएगा और ठंडा हो जाएगा ना तब यहाँ पर चटनी को पीसेंगे। तो जब हम प्याज, टमाटर, लहसुन को भून रहे थे तब हम हमने इसको पकने के लिए पानी का इस्तेमाल किया था। तो पानी अभी तक है, हम यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, चटनी को ग्राइंड कर देते हैं। मैं इसको ग्राइंड कर देती हूँ और चटनी हमारी ग्राइंड भी हो गई है। अब इसको निकाल लेते हैं। और चटनी बहुत ही अच्छा कलर भी आता है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हो। चटनी रख देते हैं, करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो चलते हैं डो की तरफ। सूजी हमारी अच्छी सी यहाँ पर थोड़ा सा ठंडी भी हो गई, हल्की सी, ज़्यादा ठंडी नहीं करनी है, बस थोड़ा सा गुनगुनी रहेगी ना तभी हम थोड़ा सा हाथों में तेल लगाएंगे, अच्छे से चिकना करेंगे। यहाँ पर आटा सॉफ्ट आटे की तरह इसको लगाना है। हाथों को थोड़े से एक्सरसाइज देते हैं यहाँ पर और आटा भी सॉफ्ट हो जाएगा। तब तक आप गूंथते रहेगा जब तक यहाँ पर ये आटे की तरह एकदम सा सॉफ्ट ना हो जाए। तो आटा अच्छे से यहाँ पर सॉफ्ट हो गया, इसको रख देते हैं और करते हैं एक नेक्स्ट तैयारी। हम इनको स्टीम करने वाले हैं। तो यहाँ पर कोई सा भी आप इडली स्टैंड में बना रहे हो या फिर मेरे पास इस तरीके की कढ़ाई है और इसकी मेरी प्लेट भी है, तो आज मैं इसी में बनाने वाली हूँ ये नाश्ता। आप इसे नॉर्मल प्लेट में भी बना सकते हो और इडली स्टैंड तो सभी के पास होता है, तो उसमें भी आसानी से बन जाता है।
और यदि इस तरीके की कोई जाली या प्लेट होगी तो उसमें आप बनाइएगा, नहीं तो सिंपल से प्लेट में भी ये बन जाते हैं बहुत ही आसानी से। अब मैं इस प्लेट को अच्छे से यहाँ पर तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसी में हम डायरेक्ट नाश्ता डाल लेंगे। जब तक पानी गर्म हो रहा है तब तक फटाफट बना लेते हैं नाश्ता। इसको पहले तेल से अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा, कोई थाली या प्लेट में भी आप बना सकते हो या इडली स्टैंड में, या आपके आसपास यहाँ पर केले के पत्ते होंगे तो उसमें इस नाश्ता बहुत ही अच्छा बनता है, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो सबसे पहले हाथों में आप तेल लगा लीजिएगा और इसको हम सेप देंगे। तो छोटी सी लोई तोड़नी है, जैसे हम नॉर्मल रोटी के लिए तोड़ते हैं उसी तरीके की, कई तरीके के आप इसमें सेप भी दे सकते हो और चाहे तो इसके अंदर मिश्रण भी भर सकते हो, आलू प्याज कई तरीके का इसमें मिश्रण भी भर सकते हो और ऐसे भी आप इसको खा सकते हो, बहुत ही अच्छे लगते हैं। हमने यहाँ पर सूजी को पकाया भी है, फिर से हम इसको स्टीम करेंगे, फिर से फूले का बहुत ही सॉफ्ट होता है, बहुत ही जालीदार भी बनता है। तो सारे हम ऐसे बना लेंगे एक एक करके। तो मैंने यहाँ पर जितने भी यहाँ पर सूजी के बॉल थे सारे बना लिए। अब पानी भी उधर हमारा अच्छे से यहाँ पर खौल रहा है, चलते हैं तुरंत ही, और दस से पंद्रह मिनट भी नहीं लगते इसको बनने में, पहले बन जाएँगे, क्योंकि ये ऑलरेडी यहाँ पर सारा मिश्रण पका हुआ है। तो देखिए इतने स्पॉन्जी इतना सॉफ्ट बने हैं और पकने के बाद ना जब स्टीम होंगे तो और डबल भी हो जाएँगे और और सॉफ्टनेस भी हो जाएगी इसमें और स्वादिष्ट भी बन जाएँगे। तो मैंने इनको रख दिया है, कवर कर देते हैं, पाँच से दस मिनट के लिए इसको छोड़ देते हैं। अब जब तक ये पल स्टीम होता है ना तब तक एक और तैयारी कर लेते हैं, एक तड़का बना लेते हैं। और यदि आप हेल्थ कॉन्शियस हो तो यहाँ पर तेल घी का इस्तेमाल कम करना चाहते हो तो स्टीम करके इडली की तरह इसको खा सकते हो। चटनी हमने ऑलरेडी यहाँ पर बना ली है। तो मैंने सिंपल से यहाँ पर पैन लिया है और एक चम्मच के बराबर तेल, इसमें मैंने राई के दाने ऐड किए हैं और एक चम्मच के बराबर फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर वाइट वाले तिल इसका इस्तेमाल किया है। अब करी पत्ते भी ऐड किए हैं। अब यहाँ पर तुरंत गैस आप बंद कर दीजिए। राई के चटकने के बाद आप गैस का फ्लेम बिल्कुल यहाँ पर बंद कर दीजिएगा जब तक ये रेसिपी हमको ज़्यादा मसाले जलाने नहीं हैं और ऐसे नहीं तो ज़्यादा जल जाएँगे, बस इतना ही हमने इसको भुना है। जब गैस बंद रहेगी, सारे मसाले भुन गए तो गैस कर देते हैं बंद। अब मैं ऐड करूँगी इसमें फ्लेवर बढ़ाने के लिए एक पाउच के बराबर सिंपल सा मैगी मसाला। मैगी मसाला डालने से इस रेसिपी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। है तो डालिएगा, नहीं तो रहने। गैस हमारे बिल्कुल भी बंद है, अरे गुनगुना सा है सारे मसाले तो ऐसे ही भुन जाएगा। अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए मैं आधा नींबू का इस्तेमाल करूँगी। इसको निचोड़ देंगे। मैं आधा नींबू का इस्तेमाल कर रही हूँ, थोड़ा सा खट्टापन इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। चाहे तो आप इसकी जगह नींबू की जगह यहाँ पर चाट मसाला भी ऐड कर सकते हो, बाकी हम कोई भी मसाले इसमें एक्स्ट्रा नहीं डालेंगे। गैस ऑलरेडी बंद है, इसको रहने देते हैं, चलते हैं यहाँ पर गैस की तरफ। तो सबसे पहले इसका कवर हटाते हैं। दस मिनट हो गए हैं, आपको दिख भी रहा होगा बॉल जो है साइज में भी डबल हो गई है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा केयरफुल होके इसको कवर हटा के और निकाल लेते हैं और चलते हैं आप गैस की तरफ। तो जो हमने इसके लिए एक कोटिंग बनाई है, आप चाहे तो ना ऐसे भी नॉर्मल भी चटनी हमने ऑलरेडी इसके साथ बनाई हुई है, ऐसे भी खा सकते हो। और इस तरीके से कोटिंग ना बहुत ही अच्छी लगती है, दिखने में भी अच्छी लगती है और खाने में स्वादिष्ट भी बहुत होती है। हमने इसमें तिल का इस्तेमाल भी किया है क्रंच देने के लिए। तिल का इस्तेमाल इसलिए किया है कि बहुत ही अच्छे जाते हैं इस रेसिपी के लिए। इसका स्वाद ना फ्रेंड बहुत ही अच्छा होता है, इडली से एकदम अलग होता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर आप भी बनाइएगा और पूरे परिवार के लिए नाश्ता बन के सुबह breakfast की रेसिपी झटपट भी बन जाती है, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है और बहुत स्वादिष्ट भी होती है। तो हम इसको कोट करेंगे तो इसको कोट करने के बाद इसका कलर भी चेंज हो जाता है और जितना सुंदर ये दिखने में लगता है उससे कई ज़्यादा खाने में यूनिक भी है। सुबह breakfast की ये रेसिपी पूरे परिवार के लिए बहुत ही हेल्थी नाश्ता है। आप डबल तिबल तड़का मत भी लगाएगा, ऐसे स्टीम करके खाओगे ना चटनी के साथ तो सिंपल से भी बहुत ही अच्छी स्पॉन्ज भी बनती है। अब कर लेते हैं हम इनको चेक, तो कैसे बने हैं सॉफ्ट स्पॉन्जी चटपटे तीखे और बहुत मिनटों में बन के तैयार भी हो जाते हैं। तो देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं अंदर तक। तो हमने दोबारा इसको स्टीम किया था, एक बार इसका डो लगाया था। सूजी के बॉल्स है ना, अब कर देते इसको तुरंत डिश आउट। तो मिनटों में बन के तैयार हो जाता है ये नाश्ता और इसको एंजॉय कीजिएगा चटनी के साथ। सुबह breakfast की ये रेसिपी आपको मेरी कैसी लगी, अपना फीडबैक मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। इस तरीके का नाश्ता हम और भी कई चीज़ों से बना सकते हैं। चावल के आटे से बन जाता है या फिर कच्चे चावलों से या पके हुए चावलों से भी इसको आसानी से बनाया जाता है। यदि कच्चे चावलों से बना रहे हो तो उसको चार से छः घंटे आप भिगा दीजिएगा और इसी तरीके का नाश्ता आसानी से बन जाता है। तो और भी कई तरीके से हम इस तरीके का नाश्ता फटाफट बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर ऊपर से भी थोड़े से यहाँ पर तिल स्प्रिंकल कर लिए थे, दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में भी स्वादिष्ट। हमने यहाँ पर ना तिल का इस्तेमाल किया था। तिल की जगह आप कच्चा वाला नारियल होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हो या फिर रोस्टेड मूंगफली होगी थोड़ी सी क्रश करके आप डाल सकते हो, बहुत ही अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स। आप तरह तरह के इस तरीके से नाश्ता ना कई यहाँ पर बना सकते हो कई प्रकार से। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगने पर इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.